बारिश के वक्त इबादास से मुतलिक भी हमारी बहुत सारी अबादते डिश्टब होती हैं तो हमें एक कंशेशन दिया गया है सगुलत दी गई है बारिश के वज़े से मिसाल के तोर पर अगर बहुत तेज बारिश हो रही हो तो भाई नमाज में अगर मजजिद में आदमी नहीं आता घर पर जमात बना के या ऐसी पढ़ लेता है तो भी काफी है हलागी नमाज क्या है नमाज फर्ज है और भी जमात के साथ फर्ज है ऐसे नहीं कि घर पर बिला क किसी excuse के बिगर किसी मजबूरी के आप घर पे नवान नहीं पड़ सकते हैं आपको मज़्जी में आके पढ़ना है लेकिन बारिश के वक्त ये रियायत दी गई है ये रुखसत है कि बारिश हो रही है हो तो आपको यहां आने की जरूत नहीं है आप घर पे नवा पढ़ सकते हैं बलकि अलाह के नभी नभी तो बाकादा एलान करवाते थे जब बारिश तेज होती थी तो मोजन से कहते थे के अपने अपने घरों में नवा पढ़ लो ये आने की जरूत नहीं है लेकिन याद रहे कि ये वाकी जो दिक्कत में है वो आईसे नहीं आज कल तो वहालत में जो पहले थे पहले क्या था ना कोई बिजली है लाइट है ना अधेरा है कच्छी सड़के हैं कोई आदमी घर से निकले तो बड़ी मुसीबत होती थी मजज़ित पहुंचना और आज तो पक्की सड़के हैं बिल्डिंगे हैं छट्री है मनलब इतना सहूलत है तो आज तो अगर वाकी कोई दिकत में आने का अंदेशा ना अभी तो उसे मज़ज़ आना चायए बहले बारिश हो लेकिन अगर किसी को लगता है कि नहीं हमेरे पाँ छ्छतरी नहीं है मज़ज़ गया तो भीड जाओगा तो बीडियूटी नहीं कर पाऊँगा इस तरह की किसी को अंदेशा हो कि मैं मस्धिद तक पहुँचूंगा तो भीग जाओंगा और तब तक रहाँ जाएगी तो फिर उसको आने की जरूत नहीं है वो घर पे अगर पढ़ ले नमाज तो इंशालला अल्ला तला उसकी नमाज को खबूल करेगा ऐसे ही फाइदे मन इस्लामिक वीडियोज देखने और मनहज सलफ पर किताब औ सुन्त की तालिमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए जर्या नजात जन्नत के हुसूर का सबब साथ ही माल में बरकत वा इजाफे का जर्या भी बने आमीन जजाका ल्लाह खेरन